कि ये गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल गाईज तो आज की इस वीडियो में आप लोग के शेयर करूंगे मेरा बर्दे लुक और ये है मेरा बर्दे का लुक बहुत सिंपल सोबर था और लोगडाउन बर्दे था 21st नेमेंबर को मेरा बर्दे आता है आप लोग को पता ही ह सबसे पहले मैं स्किन प्रेप करूंगी टोनर अप्लाई किया है गुडवाइब्स का ग्रीन टी टोनर था गुडवाइब्स की अवोगड़ो जेल क्रीम मैंने ऐस मॉइस्ट्राइजर उसके बाद गूडवाइब्स का आरगन ओल लिया है मैंने फिग गोल्ड लीव ब्राइ स्किन के लिए बहुत अच्छा नहीं है एल्स बहुत अच्छा प्राइमर है अधर स्किन टाइप्स के लिए उसके मैंने यहां यूज कि है लॉरियल इंफॉलियेबल फांडेशन मेरी शेड थी 200 और मैंने डॉट डॉट करके इसको अप्लाई किया था जितना हो सके पांडेशन को यूण हाथ से टच नहीं कीजिए और कम से कम प्रोड़क्ट आपको लेना है उसके बाद आप बिल्ड कर लीजेए अगर आपको कम लग रहा है तो यह काफी अच्छा यूदो मीडियम टू हाई कपरेज फांडेशन है उसके बाद मैं इसको ब्लेंड कर लू भ्लूर कर लोंगी ऐसे के एक संब्रेश ब्लैंड कर लोंगी और उसके बाद मैं यूनॉद में कंसिलर चीरेशन के लीजेए को यूद अच्छ। अच्छे से ब्लेंड कर लेने के बाद फिर मैं अपनी concealer को set करूंगी with the help of compact और यह compact है L'Oreal magic की तरफ से अच्छे से मैं इससे compact के help से set कर लोंगी आप देख सकते हैं concealer को set करना बहुत important है आपका face का भी क्रीज नहीं करेंगा और मेकप जो है वह long last रहेगा यानि जादा देर तक ठीकेगा और बिल्कुल भी लाइन्स या कुछ भी marks नहीं पड़ेंगे मेकप पर तो यह काफी जरूरी step है और winter में भी इसको skip मत कीजिए गाईज उसके आद में wet and wild के brow pomade से यूनों अपनी ब्राव को ग्रूम कर लूँगी सबसे पहले आप अपनी शेप के अकॉर्डिंग यूनों बाउंडरीज क्रेट करेंगे इसको फिर उसको यूनों फिल इन कर लेंगे और बहुत अच्छे से यह जो ब्राव पोमेड है वो काम करता है काफी अच्छा है और काफी अच्छा यूनों स्टे भी करता है तो जैसा कि मैंने बताया मैं पहले बाउंडरीज ड्रॉ करूंगी और फिर उसको यूनों फिल इन कर लोंगी बहुत अच्छे से तो ब्राव को फिल करना बहुत ज़रूरी है ब्राव को ग्रूम करना क्योंकि इससे एक विजिवल डिफरेंस आप रहा होगा तो उसके हद में है यूज करूँगी शुगर का ट्राय पैलेट इसमीसे मैं पहले ब्राउंजर यूज करूँगी ब्राउंसिंग करूँगे अबने सेट सफ़कि मेरा से एंगिलर लॉक दिया थोड़ा से जिजल एप हो जाता है फेस ब्रावजर जरूर् सक की तो आप देख सकते हैं तो थोड़ा सब वांच लुक लगता है वरना फ्लैट लुक लगता है ब्रॉंजिंग यह भिना ब्रॉंजिंग यह पसंद 12 कि पसंद हो ब्रॉंजी पसंद आप यह की ब्ली पसंद नहीं है एके च्छोटा ब्रॉच लेके के naws की ब्रॉंज इंग मूझे थोड़ा जरूता है तुरा जोराइन पहता हना पर घ्रप पहान है और उसके तो मेमे मेरा छोटा, तो मुझे जरूत नहीं है तो मैं प्रश्पानमा किया दूद हम प्रॉट प्लॉट थोगा ज्यादी अधर 50 यह ब्लश काफी पिग्मेंटिड एस पैलेट का तो आप थोड़ा ध्यान सी यूज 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 कीजिएगा अगर यह पैलेट यूज कर सकते हैं तो तो अब कुछ नहीं है जो मैंने प्रोड़क यूज किया वही आपको यूज करने है उसके अधमा है यूज कर रही हूं क्या पॉजिटिव क्या नेगिटिव है इस पैलेट के उसके पूरे फेस पर हैलेटर लगाने के आद आइस में मैं कुछ ज्यादा नहीं करूंगी सिर्फ मस्कारा ही लगाऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा है यूज मुझे नहीं चाहिए था जस्मेने मस्कारा लगाया ह अपर आयलेशिस पर ज़्यादा लगाऊंगी लोर आयलेशिस पर कम मस्कारा अपलाई करूंगी कुछ इस तहीं किसे एंड उसके बाद मेरा मेक अप कंप्लीट हो गया सिर्फ लिप्स्टिक लगाऊंगी यह लॉरियल की लिप्स्टिक है प्योर रूज पीड़ पिंटो स् और यह है मेरा फाइनल फिनिश लुक आपको कैसा लगा अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजेगा और सब्सक्राइब कर दीजिगा मेरे चैनल को और भी अमेजिंग मेक अप टुटोरियल हैस्टाइल वीडियो के लिए मेक और युनो स्किन केर के लिए दिए भाई वीडियो के लिए तो गाइस मिलते हूं मैं अप से पनी नेक्स वीडियो में तिल देन प्लीज लाइक शेर और सबसक्राइब तो मैरे चैनल बाइबाई और गाइस लाइक शेर और सब्सक्राइब